हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं वीकली करंट अफेयर पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे न्यूज को कवर जो कि आपके लिए दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है दोस्तों, हम लोगों ने जितना भी वीकली में किया हुआ है उसी को बस हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। और मैंने आपको कहा था कि आप रिवीजन करके आएंगे और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने रिवीजन किया होगा और अच्छे से तैयारी करते हुए आए होंगे। तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको टाइम टेबल बता देता हूं कि हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हम लोग तैयारी में जो है हर एक स्टेप पर स्टेप वाइज स्टेप बढ़ते जाएंगे। हम लोग डेली करंट अफेयर में जो है प्रीवियस डे के क्वेश्चन रिवीजन करते हैं, मेगा रिवीजन डे करते हैं। उसी तरीके से मंडे टू फ्राइडे आपकी डेली करंट अफेयर होती है। सैटरडे को हम लोग वीकली करंट अफेयर करेंगे और फर्स्ट मंडे जो होगा मंथ का, जैसे मान लीजिए अभी हम लोग फरवरी मंथ का जो है मार्च का जो फर्स्ट मंडे होगा उसमें हम लोग करेंगे। मार्च का हम लोग कब करेंगे? अप्रैल का जब फर्स्ट मंडे होगा तब उसमें करेंगे। मतलब मंथली जो होगा ये आपका नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट मंडे पे हम लोग करने वाले हैं। तो आपके क्वेश्चन जो है तीन से चार बार तो ऐसे ही रिवाइज हो जाएंगे। Mega revision of the day, daily current affair, weekly current affair, monthly, और फिर उसका जब हम लोग दोस्तों सिक्स मंथ ट्वेल्व मंथ करेंगे तो वहां से भी कवर होता हुआ चले जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक बार फटाफट से सभी लोग शेयर कर दीजिए जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सकें। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं क्वेश्चन के साथ, ठीक है। एक जल्दी जल्दी हम लोग करेंगे रैपिड फायर राउंड बिना समय को व्यर्थ करते हुए, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि पूरे हफ्ते का जो है रिवीजन हो जाए ना। चलिए, भले वो चालीस मिनट में हो, पैंतालीस मिनट में, पचास मिनट, उससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, फरवरी दो हज़ार चौबीस में केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है सीवीसी जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है, चीफ यहाँ पे विजिलेंस कमिश्नर, ठीक है, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर में सतर्कता आयुक्त के रूप में जो है किसे नियुक्त किया गया है? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, अरविंद कुमार, ए एस राजीव और अतानु दास। तो करेक्ट आंसर सभी लोग बताइए, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, फटाफट से बताइए सभी लोग करेक्ट आंसर। चलिए बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं ए एस राजीव, क्या हो जाएंगे दोस्तों? ए एस राजीव जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, who received the best debut director award at the fifty-seventh Maharashtra State Marathi Film Award ceremony? संतानवे महाराष्ट्र राज्य मराठी फिल्म पुरस्कार समारोह में जो है सर्वश्रेष्ठ डेब्यू निर्देशक का पुरस्कार किसे मिला है? अच्युत चोपड़े या फिर जो है सुजय दहाके, नागराज मंजुले और आदित्य जो है सरपोतदार। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग करें, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर जो लोग ऑप्शन नंबर कह रहे हैं होना चाहिए वन, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे। अच्युत चोपड़े जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। अगला सवाल, Which chemical presence led to the banning of cotton candy in Tamil Nadu? देखिए किस जो है रासायनिक उपस्थिति के कारण तमिलनाडु में कॉटन कैंडी की जो है प्रतिबंध लगा दिया गया है? क्या वो मिथाइल एक्साइंथीन है, रोडोमाइन बी है, फिन जो है फिनाइल इथिलामाइन ए है, या फिर जो है एस्पार्टेम है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा?
बहुत बढ़िया, जो लोग ऑप्शन नंबर बी बी कह रहे हैं रोडामाइन बी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Option number B is the correct answer, rhodamine. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। अगला सवाल यहाँ पे क्या क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, what is the name of the film launch by the Bala Devi Chandrasekhar at UNESCO headquarter. ठीक है, बाला देवी चंद्रशेखर द्वारा जो है यूनेस्को मुख्यालय में लॉन्च की गई फिल्म का नाम क्या है? Brihadeeswara, form to formless, Thanjavur big temple chronicles, essence of Brihadeeswara या UNESCO heritage Thanjavur temple saga. Correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा? यस, बहुत बढ़िया, जो लोग ऑप्शन नंबर वन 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 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा Brihadeeswara form to formless. Brihadeeswara मंदिर किसने बनवाया था? तो राजा राज चोल ने बनवाया था। ठीक है, राजा राज चोल ने बनवाया था, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए अगले सवाल बढ़ते। अगला सवाल यहाँ पे पूछा जा रहा है, which country was recently remove from the financial crime watch list of FATF in February 2024। हाल ही में फरवरी 2024 में किस देश को एफएटीएफ की वित्तीय अपराध निगरानी सूची से हटा दिया गया है? Iran, Iraq, United Arab Emirates और पाकिस्तान। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? तो याद रखेंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कई लोग ईरान कह रहे हैं, कई लोग इराक, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? यूएई होगा, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, संयुक्त अरब अमीरात यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है, which veteran playback singer was recently honoured with the Lata Mangeshkar award. हाल ही में किस जो है दिग्गज पार्श्व गायिका को लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सोनू निगम, सुरेश वाडकर, उदित नारायण और कुमार सानू। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। ओके, चलिए जो लोग यहाँ पर बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर सुरेश वाडकर जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे। कौन? सुरेश वाडकर। ठीक है, अगला सवाल आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, what is the name of the first spacecraft to land on the moon since 1972 launch by the United State in the partnership with the Texas based private company. 1972 के बाद से चंद्रमा पर उतरने वाले पहले अंतरिक्ष यान का क्या नाम है जिसे संयुक्त राज्य अमेरिका ने टेक्सास स्थित निजी कंपनी के साथ साझेदारी में शुरू किया है? ठीक है, Apollo Nexus, Lunar Pioneer, Artemis या फिर ओडिसियस। क्या होगा करेक्ट आंसर यहाँ पे सभी लोग बताइए। यहां पर ऑप्शन नंबर फोर फोर कह रहे हैं, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? जो लोग ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हैं ओडिसियस करेक्ट आंसर क्या होगा? ओडिसियस करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे हैं which company recently launch Pratham known as world's first no code platform for computer vision. ठीक है, हाल ही में किस कंपनी ने कंप्यूटर विजन के लिए विश्व का पहला नो कोड प्लेटफॉर्म प्रथम जो है उसका शुभारंभ किया है? क्या ये गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, अमेजॉन है या फिर एसेट एआई है? करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे?
ऑप्शन नंबर डी, डी तो करेक्ट आंसर यहाँ पर option number D asset AI हो जाएगा, ये ध्यान रखेगा। और मैंने आपको बताया था दोस्तों बहुत सारी कंपनियों ने जो है अपने एआई की शुरुआत की थी, जैसे ओ यहाँ पे ओपन एआई की अगर मैं बात करता हूं तो ओपन एआई ने किसकी शुरुआत की थी, तो इन्होंने चैट जीपीटी की शुरुआत की थी, ठीक है। गूगल ने किसकी की थी, तो गूगल ने बार्ड की शुरुआत की थी। किसकी? गूगल ने बार्ड की शुरुआत की थी। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे ओला ने किसकी शुरुआत की थी, तो कृत्रिम की शुरुआत की थी। किसकी? कृत्रिम की, ठीक है। चलिए, और कृत्रिम जो है दोस्तों 2024 का पहला जो है यूनिकॉर्न है, ये आपको ध्यान रखना है, 2024 का पहला यूनिकॉर्न, ठीक है। अगला question, how many medal did the Indian shuttler win at the BWF para badminton world championship 2024? कह रहे हैं बीडब्ल्यूएफ पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप में जो है 2024 में भारतीय शटलरों ने कितने पदक जीते हैं? 10, ग्या-, 13, 15, 18। क्या होगा यहाँ पे? बहुत ही बढ़िया, जो लोग 18 बोल रहे हैं, 18 उनका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें स्वर्ण पदक हमने कितने जीते थे? 3 जीते थे। रजत पदक हमने कितने जीते थे? 4 जीते थे। और जो है कांस्य पदक हमने 11 जीते, 11 4 15, 15 3 18, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, where is the fifth edition of the military exercise Dharma Guardian taking place? सैन्य अभ्यास जो है धर्म गार्जियन का पांचवां संस्करण कहां हो रहा है? क्या ये राजस्थान में हो रहा है, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में या फिर पंजाब में? कहां पर हो रहा है धर्म गार्जियन? तो याद रखेंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका राजस्थान करेक्ट होगा। धर्म गार्जियन जो है ये किसके किसके बीच में होता है? तो इंडिया और जापान के बीच में होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, Which state will be getting its first railway station, Rangpo station, with the foundation stone to be laid by the Prime Minister Narendra Modi? ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो है आधारशिला रखे जाने के बाद किस राज्य को अपना पहला रेलवे जो है रैंगपो स्टेशन मिलेगा? क्या ये मणिपुर है, नागालैंड है, सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश है? क्या हो जाएगा यहाँ पे? बिल्कुल सिक्किम करेक्ट आंसर होगा। सिक्किम को जो है दोस्तों पहला रेलवे स्टेशन मिल जाएगा। सिक्किम के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं पी एस तमांग। कौन है? पी एस तमांग है। और गवर्नर जो है वो कौन है? तो आप याद रखेंगे लक्ष्मण प्रसाद जी है। कौन है? लक्ष्मण प्रसाद है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला सवाल, Which city is hosting the 13th Ministerial Conference of the World Trade Organization in Feb 2024? फरवरी 2024 में विश्व व्यापार संगठन जो है डब्ल्यूटीओ के 13वें मंत्री स्तरीय सम्मेलन की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? Geneva Switzerland, Abu Dhabi UAE, New York City USA और जो है टोक्यो जापान। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा?
बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए अबू धाबी। तो अबू धाबी जो है दोस्तों यूएई में है और ये अबू धाबी जो है यूएई की कैपिटल है, ये याद रखेगा। और यूएई में ही आपको जो है दोस्तों क्या मिलेगा, दुबई, है ना। और दुबई में ही हुआ था कौन सा कॉप, तो कॉप 28 हुआ था, ये आपके एग्जाम में पूछा गया था। कॉप 29 जो है ये कहां पर होगा, तो अजरबैजान में। कहां पर होगा, अजरबैजान में होगा। और कॉप 30 जो है ये कहां पर होगा, तो याद रखेंगे ब्राजील में होगा। कहां पे, ब्राजील में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। Who finished on top of the medal tally at the Khelo India Winter Game 2024? Khelo India शीतकालीन खेल 2024 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? ठीक है, कर्नाटका, आर्मी, महाराष्ट्र और हरियाणा। जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया एक बार फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे जल्दी जल्दी से। बिल्कुल यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा आर्मी। आर्मी जो है नंबर वन पर रही है, ठीक है, नंबर वन पर, ठीक है, किसमें, तो खेलो इंडिया विंटर गेम 2024 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अब देखिए what is the theme of world NGO day 2024? NGO का full form non governmental organisation. विश्व एनजीओ दिवस 2024 की विषय वस्तु क्या है? क्या ये together for impact, innovate for change and for a just and sustainable world, ठीक है, role and influence of NGOs in advancing human rights, addressing social and environmental challenges and achieving sustainable development goal, building a sustainable future, the role of NGOs in the achieving the sustainable development जो है, अ, डेवलपमेंट गोल्स और non governmental organisation dedicated for inclusive, equitable and sustainable development. क्या हो जाएगा यहाँ पे? कह रहे सर ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं, तो जो लोग सी कह रहे हैं उनका जो है करेक्ट आंसर होगा building a sustainable future, the role, ये याद रखेंगे the role of NGOs achieving the sustainable development goal, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the name of India's first septic tank cleaning robot? ठीक है, कह रहे भारत के पहले सेप्टिक टैंक जो है सफाई रोबोट का क्या नाम है? ठीक है, क्या ये स्वच्छ एस बी एस वन है, रोबो क्लीनर बेटा है, जो है क्लीन टेक 5000 है और होमोसेपियन, सॉरी होमोसेप एटम है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? भारत का ये पहला रोबोट है जो दोस्तों सेप्टिक टैंक क्लीन करने के लिए बनाया गया है और बिल्कुल करेक्ट आंसर होमोसेप एटम जो लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। और ये किसके द्वारा जो है डेवलप किया गया है, तो आप याद रखेंगे आईआईटी मद्रास के द्वारा। किसके द्वारा? तो आईआईटी मद्रास के द्वारा डेवलप किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, Where is the world's first Vedic clock installed? विश्व की पहली वैदिक घड़ी कहाँ स्थापित की गई है, यह आपको बताना है। जयपुर, वाराणसी, उज्जैन और हरिद्वार कहाँ पे की गई है? तो याद रखेंगे, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। जो लोग उज्जैन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। उज्जैन किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है, ठीक है। और किस नदी के किनारे है? तो आप कहेंगे शिप्रा नदी के किनारे है। और उज्जैन जो है दोस्तों यहाँ पर कुंभ मेला भी लगता है, ठीक है। कौन सा मेला? कुंभ मेला भी लगता है। और मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जो हाल ही में बने थे वो कौन बने थे? मोहन यादव बने थे, ठीक है, मोहन यादव। चलिए अगला सवाल, Which institute developed the Investor Information and Analytics platform launched by the Union Minister Rajiv Chandrasekhar? केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर द्वारा लॉन्च किया गया निवेशक सूचना और विश्लेषण मंच किस संस्थान ने विकसित किया है? क्या ये आईआईटी बॉम्बे ने किया है, आईआईटी दिल्ली ने, आईआईटी मद्रास ने और आईआईटी कानपुर ने? किसने किया है? और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको एक और इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि दोस्तों अभी जो मैंने आपको जैसे कि बताया था कि हम लोग मंडे को क्या करने वाले हैं, मंथली करंट अफेयर करने वाले हैं ना। तो मंडे को जो सुबह छह से सात बजे आपकी क्लास होगी वो कौन सी हो जाएगी, ठीक है, वो हो जाएगी मंथली, ठीक है, जो डेली होती है तो मंथली हो जाएगी उस दिन पर, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग को पूरे मंथ का, अभी तो आज हम लोग क्या कर रहे हैं, वीकली करंट अफेयर, पूरे वीक का करंट अफेयर का रिवीजन कर रहे हैं, और आपको मंथली करंट अफेयर रिवीजन यहाँ पे सुबह छह से सात बजे हम लोग करेंगे। इससे क्या होगा, आपका जो आज क्वेश्चन कर रहे हो वीकली वो मंथली वाले में भी रिपीट होगा डेफिनेटली, है ना। और डेली करंट अफेयर में तो आपने किया ही था, इससे आपका दो तीन बार तो ऐसे ही रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए यहाँ करेक्ट आंसर आईआईटी मद्रास कह रहे हैं, तो आईआईटी मद्रास जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगला क्वेश्चन देखिए, which Indian banks and financial institution faced penalties from the Reserve Bank of India for the regulatory violation in February 2024? देखिए फरवरी 2024 में किस भारतीय बैंक और वित्तीय संस्थान को वित्तीय संस्थान को नियामक उल्लंघनों के लिए भारतीय रिजर्व बैंक से दंड की सामना दंड का सामना करना पड़ा है? State Bank of India, Canara Bank, City Union Bank और ऑल ऑफ द अबव. तो आपको ध्यान रखना है एसबीआई, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करें केनरा बैंक और सिटी यूनियन बैंक जो है, इसको जो है दोस्तों यहाँ पे दंड का सामना करना पड़ेगा, ये ध्यान रखेंगे। और एक चीज का और ध्यान रखिएगा, अभी आपको पता है आरबीआई ने जो है दोस्तों यहाँ पे किस पे कड़ी कार्रवाई की थी, तो पेटीएम पे, राइट। तो पेटीएम पे भी की थी, तो पेटीएम वॉलेट पे जो है दोस्तों इधर पे क्या कहा गया है कि जो है फरवरी में समाप्त कर दिया गया, राइट। आपको पता है ना कि फरवरी के बाद कोई भी वॉलेट से, इसलिए कहा गया था कि वॉलेट से पहले ही पैसे निकाल दिए जाए क्योंकि पेटीएम वॉलेट वर्क नहीं करेगा, ठीक है, बंद कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। उसी तरीके से आरबीआई ने अब जो है दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने जो है दोस्तों रेगुलेशन, जो रेगुलेशन है उनको वायलेट किया था, तो इसलिए जो है वायलेशन की वजह से इस पे इन पर पेनाल्टी लगाई गई, ठीक है। अगला क्वेश्चन, Who is not in the four astronaut designated selected for जो है India's Gaganyaan mission as revealed by the Prime Minister Narendra Modi in February 2024? फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बताए गए अनुसार जो है भारत के गगनयान मिशन के लिए चुने गए चार अंतरिक्ष यात्री निम्नलिखित में से कौन नहीं है? ठीक है, कौन नहीं है? यहाँ पे बी बालाकृष्ण नायर, अजीत कृष्णन, अंगद प्रताप और Rajneesh Kumar. Correct answer very good. जो लोग ऑप्शन नंबर फोर फोर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number four Rajneesh Kumar correct answer. अब देखिए अगर रजनीश कुमार की जगह कौन है तो यहाँ पे शुभांशु जी हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी कैसे याद करेंगे तो बालकृष्णन, अजीत, अंगद और शुभांशु, ठीक है। अगला सवाल, Which country recently inaugurated the world's third largest mosque ahead of Ramadan despite facing criticism regarding its जो है पर्पस? हाल ही में किस देश ने अपने उद्देश्य के संबंध में आलोचनाओं का सामना करने के बावजूद जो है रमजान से पहले दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद का उद्घाटन किया है? टर्की, सऊदी अरेबिया, अल्जीरिया और इजिप्ट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड। जो लोग अल्जीरिया कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अल्जीरिया दोस्तों ये ऐसा देश है जिन जिन्होंने क्या किया था कि अभी तीसरा जो है सबसे बड़ा मस्जिद का उद्घाटन किया है, विश्व का तीसरा सबसे बड़ा मस्जिद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, where in Tamil Nadu will Prime Minister Narendra Modi lay the foundation stone of the Indian Space Research Organisation second space port on February 28? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 फरवरी दो को तमिलनाडु में कहा जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के दूसरे स्पेस पोर्ट की जो है आधारशिला रखेंगे? चेन्नई, कोयम्बतूर, कुलशेखरपट्टनम और मदुरई। क्या होगा सभी लोग बताइए यहाँ पे। चलिए जो लोग यहाँ पे कुलशेखरपट्टनम कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुलशेखरपट्टनम करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? कुलशेखरपट्टनम। अब देखिए तमिलनाडु की हम बात कर रहे हैं तो तमिलनाडु के जो है चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन, ठीक है, एम के स्टालिन नाम ध्यान रखिएगा। और गवर्नर जो है आर एन रवि। और आर एन रवि दोस्तों एग्जाम में पूछे जा चुके हैं कि तमिलनाडु के गवर्नर कौन है, तो आर एन रवि याद रखेंगे। अगला सवाल, which movie won the top film prize at the Producer Guild of America Award in February 2024? कह रहे हैं फरवरी 2024 में Producer Guild of America Awards में किस फिल्म ने जो है शीर्ष फिल्म पुरस्कार जीता है? Barbie, Aquaman and the Lost Kingdom, Oppenheimer, John Wick chapter 4। Correct answer बताइए।
ओपनहाइमर, ओपनहाइमर जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो, क्या होगा? ओपनहाइमर जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला question, Who was appointed as the Lokpal chairperson in India in February 2024? फरवरी 2024 में भारत में लोकपाल अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Justice Rituraj Awasthi, justice Sanjay Yadav, justice Pinaki Chandra Ghosh और जस्टिस ए एम खान, यहाँ पे खानविलकर। यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर फोर होना चाहिए, बिल्कुल उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अच्छा, अगर पूछेंगे कि ये कॉन्सेप्ट जो है लोकपाल का कॉन्सेप्ट ये कहां से लाया गया, तो ये कॉन्सेप्ट जो है ये लाया गया था स्वीडन से, ठीक है, स्वीडन से, और वहां पर इस्तेमाल होता था ओम्बड्समैन, ठीक है, ओम्बड्समैन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। स्वीडन और स्विट्जरलैंड में ये इस्तेमाल होता था, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे यहाँ जो सेंटर पे होते हैं हम उनको कहते हैं लोकपाल, और जो राज्य में होते हैं, स्टेट में होते हैं, हम उनको कहते हैं लोकायुक्त, ठीक है। अच्छा, अगर पूछेंगे पहले जो है फर्स्ट, फर्स्ट लोकपाल कौन थे, तो जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष थे, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, जस्ट अ मिनट, चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ही रहा। What is the name of the campaign launched by the government in higher educational institution with the aim of जो है, uh, with the aim of encouraging young voters to vote? युवा मतदाताओं को मतदान के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से सरकार द्वारा उच्च शिक्षण जो है संस्थानों में शुरू किए गए अभियान का नाम क्या है? मेरा वोट मेरा देश, हर वोट हर एक आवाज, मेरा पहला वोट देश के लिए, और इनमें से कोई भी नहीं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरा पहला वोट देश के लिए, ध्यान रखेगा। और आपको याद रखना है कि 25 जनवरी, कब? 25 जनवरी, ठीक है, 1950 को जो है इलेक्शन कमीशन का गठन हुआ था। किसका? इलेक्शन कमीशन, मतलब चुनाव आयोग का गठन हुआ था। और इसीलिए इस दिन जो है हर साल क्या मनाया जाता है? 25 जनवरी को वोटर्स डे मनाया जाता है। क्या मनाते हैं? वोटर्स डे मनाते हैं, मतदाता दिवस मनाया जाता है। कौन सा? मतदाता दिवस मनाया जाता है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Who has authored the book Basic Structure and Republic? Basic Structure and Republic पुस्तक किसने लिखी है? पी एस श्रीधरन पिल्लई, मार जोसेफ जो है पेरुमुथन, या Subhash Shirodkar, R Mihir Vardhan. Correct answer बताइए।
वेरी गुड। जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर वन, उनका करेक्ट होगा पीएस श्रीधरन पिल्लई। ये दोस्तों कहाँ के गवर्नर हैं? तो आप कहेंगे गोवा के गवर्नर हैं। कहाँ के हैं? गोवा के गवर्नर हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, आप ये भी याद रखिएगा आईईडब्ल्यू, आईईडब्ल्यू जो हुआ था वो कहां पर आयोजित हुआ था? तो गोवा में हुआ था। आईईडब्ल्यू क्या है? इंडियन जो है दोस्तों वीक है। अब ये कौन सा वीक है ये आप बताएंगे मुझे, ई से क्या होगा, ठीक है। आईईडब्ल्यू जो है दोस्तों एक वीक सेलिब्रेट किया गया था और वो वीक किससे रिलेटेड है ये आपको बताना है। इलेक्शन है, इलेक्ट्रिसिटी है, इकोनॉमिक है, वो क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। अच्छा, गोवा की अगर हम बात करें तो चीफ मिनिस्टर कौन है अगर आपसे पूछा जाएगा तो प्रमोद सावंत, ठीक है। आंसर कोई भी दोस्तों कमेंट बॉक्स में नहीं देगा, सभी लोग कहां पर देंगे? सभी लोग जो है कमेंट बॉक्स में, मतलब अभी लाइव कमेंट में नहीं देंगे, सब लोग क्या करेंगे कि कमेंट बॉक्स में देंगे जब क्लास समाप्त हो जाएगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, in which state has the public examination measure the prevention, क्या prevention of unfair means in recruitment bill 2024 been passed in February 2024। करें लोक परीक्षा जो है यहाँ पे अनुचित साधनों को रोकथाम विधेयक 2024 किस राज्य में जो है पारित किया गया? क्या ये असम में, बिहार में, पश्चिम बंगाल में या राजस्थान में? सभी लोग आंसर करिए, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, फटाफट से आंसर करेंगे यहाँ पे। चलिए, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए असम, असम, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर यह कहा गया था अगर कोई पेपर लीक करता हुआ पाया जाता है या इलीगल मींस के, के साथ जो है दोस्तों उसने पेपर जो है क्वालिफाई किया है तो उस पर जो है कार्रवाई की जाएगी और उसको 10 साल की जेल, 10 इयर्स की जो है जेल हो जाएगा और जो है उसको ऊपर 1 करोड़ का फाइन लगेगा। कितना? 1 करोड़ का फाइन लगेगा। और दोस्तों आपको पता है कि यूपी में भी बहुत सारे पेपर लीक हुए। अभी हाल ही में जो है यूपी कांस्टेबल का पेपर लीक हुआ था, फिर उसके बाद जो है दोस्तों वहां पर आप लोगों ने बड़ी मेहनत की थी, ठीक है, और फिर उसके बाद जो है जाके उसको क्या है कैंसिल किया गया और वापस से कहा गया कि एग्जाम कराया जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर आप देखो आर ओ ए आर ओ का भी जो है पेपर जो है उस पर भी लीक हुआ। तो अब मुझे लगता है कि दोस्तों आप यूपी सरकार को भी जो है कहीं ना कहीं इस प्रकार का बिल के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि देखिए अगर ऐसा होता है ना तो कई बार हमारे जैसे आप जो लोग हैं बहुत मेहनत कर रहे होते हैं तो देख मायूसी सी आ जाती है कि भैया छह महीने सात महीने पढ़ा। अब देखिए जिन लोगों के एग्जाम हो चुके थे यूपी कांस्टेबल में, कई लोगों ने शिद्दत के साथ दिया होगा, ठीक है, उन्होंने चीटिंग वीटिंग थोड़ी की है। कई लोगों ने, अब भाई सैंतालीस लोग, लोग यहाँ पे अगर हम बात करें सैंतालीस लाख फॉर्म भरे गए, उसमें से सैंतालीस लाख थोड़ी पूरे के पूरे वैसे रहे होंगे भाई, ती, दो तीन लाख को मान लेते हैं, चार लाख को मान लेते हैं, बाकी जो बयालीस तिरालीस लाख थे वो तो दोस्तों एकदम मेहनत करके दिए होंगे, ठीक है। उनमें से भी अगर मैं मानता हूँ सीरियस स्टूडेंट अगर हम मान लेते हैं कम से कम दोस्तों, अगर सीरियस स्टूडेंट, वैसे तो सारे ही सीरियस रहे होंगे, लेकिन फिर भी अगर हम मानते हैं बहुत ज्यादा सीरियस तो दस लाख तो रहे होंगे, आठ लाख तो रहे होंगे। तो अब वो दोस्तों लोगों की मेहनत जो है बेकार चली जाती है, वो नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो मुझे लगता है ये बिल भी लाना चाहिए, राइट, यूपी में भी, ठीक है। और यूपी में क्या पूरा भारतवर्ष में लाना चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन।
Which country will repeal a world first law banning tobacco sales for future generations despite warning from researcher and campaigner? शोधकर्ताओं और प्रचारकों की चेतावनियों के बावजूद कौन सा देश भविष्य की जो है पीढ़ियों के लिए तंबाकू की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने वाले विश्व के जो है पहले कानून का निरस्त करेगा? कनाडा, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और स्वीडन। यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड, तो करेक्ट आंसर न्यूजीलैंड। और भैया ऐसे विधेयक को तो हमें लगता है पारित करना चाहिए भैया कि वहां पर क्या होना चाहिए कि बैन करना अगर है तो बैन अच्छे से करें, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, आगे बढ़ते इसी के साथ, चलिए आगे बढ़ेंगे। और आपको पता है वैपिंग जो है इंडिया में बैन है, ठीक है, वैपिंग जो है इंडिया में बैन है, ठीक है, वैपिंग बैंड इन इंडिया, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, not restricted, it is banned, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ करें, which countries cricketer Jane Nicole Loftie Eaton broke the record for the fastest T twenty international hundred in men's cricket? किस देश के cricketer John Nicole Loftie Eaton ने पुरुष क्रिकेट टीम में सबसे तेज टी ट्वेंटी अंतरराष्ट्रीय शतक का रिकॉर्ड तोड़ा है? साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, नामीबिया और जो है इंग्लैंड। क्या होगा यहाँ पे correct answer? Correct answer Namibia. Namibia जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और देखिए टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा ब-, रन बनाने का जो है दोस्तों ये रिकॉर्ड किसके पास है? नेपाल के पास, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं जैन निकोल लॉफ्टी ने, इन्होंने कितने रन बनाए थे? तो इन्होंने 33 गेंदों में 33 बॉल्स में जो है शतक बना दिया, 100 रन बना दिए, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, Which country experienced a further plunge in the world's lowest fertility rate in 2023? 2023 में किस देश में दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर में जो है और गिरावट देखी गई है? जापान, इटली, साउथ कोरिया और जर्मनी। तो ये कहां पे देखी गई है? तो याद रखेंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? साउथ कोरिया। क्या हो जाएगा? साउथ कोरिया हो जाएगा। और इसकी कैपिटल क्या है? सियोल है, ये ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे प्रजनन दर जो है वो कितनी देखी गई थी? 0.97 देखी गई थी क्या? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला question, Which port is being inaugurated by the Prime Minister Narendra Modi as the country's first green hydrogen hub port? ठीक है, यहाँ पे कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के जो है पहले ग्रीन हाइड्रोजन हब पोर्ट के रूप में किस बंदरगाह का उद्घाटन कर रहे हैं? क्या ये वी ओ चिदम्बरनार पोर्ट या फिर थूथुकुडी पोर्ट, कांडला पोर्ट या फिर मोरमुगांव पोर्ट? सभी लोग बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा वी ओ चिदम्बरनार पोर्ट होगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है।
नेचुरल पोर्ट अगर हम बात करें कौन सा नेचुरल पोर्ट है, तो आपको ध्यान रखना विशाखापट्टनम एक नेचुरल पोर्ट भी है, विशाखापट्टनम। और ये डीपेस्ट पोर्ट भी है हमारे भारत का, सबसे गहरा बंदरगाह भी है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। Which country has declared a health emergency amidst a surge in dengue cases? ठीक है, डेंगू जो है उसके मामले की वृद्धि के बीच किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है? क्या ये ब्राजील ने, पेरू ने, कोलंबिया ने या फिर वेनेजुएला ने? किसने किया है? बिल्कुल जो लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए पेरू, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे दोस्तों कितने 25 जो है दोस्तों जगह में से 20 जगह जो है दोस्तों डेंगू से ग्रस्त है, ये ध्यान रखिएगा। और इसको लेकर जो है दोस्तों यहाँ पर हेल्थ इमरजेंसी लगा दी गई है। डेंगू जो है दोस्तों ये किससे फैलता है? तो ये फीमेल मॉस्किटो से फैलता है, फीमेल मॉस्किटो। और इस मॉस्किटो का नाम क्या है? तो हमने बात की थी एडिस इजिप्टी। क्या नाम है? एडिस इजिप्टी, ठीक है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अच्छा, मलेरिया किस जो है मच्छर से फैलता है मलेरिया? तो आप याद रखेंगे एनोफिलिस, एनोफिलिस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहे हैं which Indian was knighted by the Britain King Charles three in February 2024। फरवरी 2024 में ब्रिटेन के राजा चार्ल्स तृतीय द्वारा किस भारतीय को जो है नाइट की उपाधि दी गई है? क्या ये सुनील भारती मित्तल को दी गई है, आलोक लेंका को, सुनील लेंका को या अजीम प्रेम जी को? किसको दी गई है? तो जो लोग सुनील भारती मित्तल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये भारती मित्तल इंटरप्राइजेस के जो है सीईओ भी हैं, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे आपको दे रहे हैं consider the following statement regarding the international IP index. IP index क्या है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। क्या है आईपी? तो आईपी याद रखेंगे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय आईपी सूचकांक 2024 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। पहला कथन है 2024 में भारत 42वें स्थान पर है जो पिछले वर्ष के समान ही है, ठीक है। और दूसरा है नॉर्वे ने आईपी मानकों में विश्व नेता के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है, ठीक है। कौन सा सही है, सॉरी कौन सा गलत है, कौन सा कथन गलत है, ठीक है। One only, two only, all of the above या इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे ओनली टू, ओनली टू कह रहे हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा ओनली टू, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, What is the estimated leopard population in India according to the fifth cycle of the leopard population estimated conducted by the conducted in 2022? 2022 में आयोजित तेंदुए की जो है आबादी के अनुमान के अनुसार पांचवें चक्र के अनुसार भारत में तेंदुओं की अनुमानित आबादी कितनी है? दस हजार दो सौ चौंतीस, बारह हजार नौ सौ चौवन, तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर और चौदह हजार छह सौ पच्चीस। करेक्ट आंसर क्या होगा?
तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर जो लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा, तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए अगर हम बात करें टाइगर के जो आबादी काउंट किया गया था तो तीन हजार एक सौ सड़सठ पाया गया था भारत में, और जो लेपर्ड पाए गए हैं वो कितने हैं तो तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर हैं, और सबसे ज्यादा लेपर्ड जो है मध्य प्रदेश में है, वो कितने हैं तीन हजार नौ सौ सात है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि टाइगर जो है ये भी एमपी में सबसे ज्यादा है, ठीक है, और ये कितने हैं ये आप लोग सेकंड होमवर्क लिख लीजिए, ठीक है, सेकंड होमवर्क आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। अगला सवाल आपके लिए, which country's parliament recently passed a highly contentious anti homosexuality bill? हाल ही में किस देश की संसद ने अत्यधिक विवादास्पद जो है समलैंगिकता विरोधी विधेयक पारित किया है? क्या ये नाइजीरिया है, घाना है, केन्या है या फिर साउथ अफ्रीका है? क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे घाना घाना कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग घाना कह रहे हैं ऑप्शन नंबर टू उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? घाना करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, SECI unveils India's largest solar battery project pioneering renewable energy innovation in dash as of February 2024, ठीक है। यहाँ पे करें एसईसीआई ने भारत की सबसे बड़ी सौर बैटरी परियोजना का अनावरण किया है जो फरवरी 2024 तक डैश में नवीकरणीय ऊर्जा नवाचार में अग्रणी होगी। राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? चलिए बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं छत्तीसगढ़, उनका करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखेंगे। छत्तीसगढ़ के सीएम कौन है? तो आप याद रखेंगे विष्णुदेव साई, ठीक है। अगर पूछेंगे गवर्नर कौन है तो विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला सवाल, When will the new criminal laws replacing colonial era codes come into effect? औपनिवेशक युग की जो है संहिताओं की जगह लेने वाले नए आपराधिक कानून कब लागू होंगे? जुलाई एक से, अगस्त पंद्रह से, अक्टूबर दो से या फिर नवंबर छब्बीस से? जल्दी से बताइए कब लागू होंगे। तो जी हाँ, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं दोस्तों जुलाई एक, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, जुलाई एक से लागू हो जाएगा। अच्छा दोस्तों एक जुलाई आपको याद होगा, एक जुलाई 2017 को किसी की शुरुआत की गई थी, वो किसकी शुरुआत की गई थी सभी लोग फटाफट से बताइए जल्दी जल्दी से। और एक जुलाई जो है किसके रूप में मनाया जाता है ये भी आपको बताना है, ठीक है।
यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं जो लोग जीएसटी करें भाई, 1 जुलाई 2017 को जो है जीएसटी शुरू की गई थी, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जो कि एक इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। अगला question, in which income bracket does poverty primarily persist according to the NITI Aayog CEO BVR Subrahmanyam statement? NITI Aayog के सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम के कथन के अनुसार गरीबी मुख्य रूप से किस आय वर्ग से रहती है? जीरो से फाइव परसेंट, फाइव से ten point percent, ten, sorry, ten percent, ten to fifteen percent या फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट, कितना होगा यहाँ पे? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं sir option number one, zero to five percent, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे ये भी बन सकता है जो अभी हम लोगों ने पढ़ा था, आपको याद होगा हाल ही में, कि एसबीआई के अकॉर्डिंग जो है कितनी जो है पॉवर्टी डिक्लिनेशन हुई है, कितने परसेंट पॉवर्टी डिक्लिनेशन हुई है। तो आप याद रखेंगे एसबीआई के अकॉर्डिंग जो है four point five to five percent जो है पॉवर्टी डिक्लिनेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल, What bill is the Uttarakhand government planning to introduce in response to the violence in Haldwani? कह रहे हैं उत्तराखंड सरकार हल्द्वानी में हुई हिंसा के जवाब में कौन सा विधेयक लाने की योजना बना रही है? उत्तराखंड राइट कंट्रोल बिल या फिर Uttarakhand protest regulation bill, Uttarakhand anti violence जो है लेजिस्लेशन बिल या Uttarakhand public and private property damage recovery bill. Correct answer यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, जो लोग कह रहे हैं Uttarakhand public and private property damage recovery bill correct answer होगा। उत्तराखंड के सीएम कौन है? तो यह है पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी, ठीक है। और यहाँ गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, मतलब क्वेश्चन होते हैं समाप्त। देखिए दोस्तों हम लोगों ने रैपिड फायर राउंड में जितने भी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके थे, ठीक है, पूरे वीकली के, उसका हम लोगों ने रैपिड फायर राउंड में लगभग 40 मिनट में इसको खत्म कर दिया। 40 मिनट भी नहीं होंगे, है ना, यहाँ पे 38 मिनट हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने इसको जो है रैपिड फायर राउंड में खत्म कर दिया है और इसी तरीके से हम लोग मंथली भी करने वाले हैं। तो दोस्तों इसलिए हम लोग रैपिड फायर कर रहे हैं ना, क्योंकि देखिए ये आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है, ठीक है। अब इस पे ज्यादा समय देने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए हम लोगों ने इसको रैपिड फायर राउंड की तरह जो है इसको कंप्लीट किया है, सो that कि आपका जल्दी से जल्दी एक बार फिर से रिवीजन हो। और मंडे को अब हम लोग मंथली करने वाले हैं, है ना। अभी तो हमने एक हफ्ते का किया है, ठीक है। अब मंडे को मंथली जब करेंगे फिर से ये दोस्तों वीक वाले क्वेश्चन आएंगे वहां पर, है ना। तो आप सोच सकते हो कि यहाँ पर जो है दोस्तों क्वेश्चन पूरे मंथ का जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, सारे भी नहीं करेंगे हम लोग, पूरे इंपॉर्टेंट जो मंथ के होंगे। वैसे तो देखा जाए हफ्ते भर में 40 क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट आपके निकलते हैं ना, इंपॉर्टेंट 40 से 50 क्वेश्चन ओवरऑल करंट अफेयर निकलते हैं, बट उनमें जो एकदम स्ट्रॉन्ग जो करंट अफेयर होते हैं तो मंथली के हम लोग कम से कम 100 क्वेश्चन, ठीक है, 90 से 100 क्वेश्चन जो है रिवाइज करेंगे और हर मंथ में करते हुए चलेंगे। तो जिससे दोस्तों जब आपका एग्जाम आएगा ना, तो जब आप छह महीने का दोस्तों उठाओगे तो आपके 600 क्वेश्चन आपके पास अप्रोक्सीमेटली होंगे। हर मंथ में करते आए हो तो छह महीने में कितने हो जाएंगे, तो आपके छह महीने में आपके 600 क्वेश्चन, क्योंकि हर मंथ में 100-100 क्वेश्चन आप उठा रहे हो, है ना, तो 600 क्वेश्चन हो जाएंगे। तो 600 क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास हमेशा रहेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। अच्छा, मैं आपको बता दूं पीडीएफ के लिए आपको जुड़ जाना है at the rate Gaurav sir Testbook पे, जहां पर आपको सारे क्लासेस के अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो और जो है दोस्तों यहां पर मेरे साथ इंटरेक्ट कर सकते हो, या फिर इस क्यूआर को स्कैन करके भी आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था पूरा सेशन। तो आज मुझे सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा है सेशन, और हम लोग बहुत जल्दी दोस्तों यहाँ पे वीकली करंट अफेयर का भी जो है टाइम बिल्कुल फिक्स कर लेंगे, ठीक है, कि अपन को जो है दोस्तों ये किस टाइम पर करना है वो भी अपन लोग यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, ठीक है, उसको कर लेंगे। और मंथली का तो फिक्स है ही, ठीक है, कि मंडे को जो है सुबह छह बजे वहां पर होगी, तो वहीं पर अपन लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो कमेंट करके बताइए कैसा लगा है आपको सेशन, कैसा लगा है आपको ये रैपिड फायर राउंड, ठीक है, जहां पर हम लोगों ने बहुत तेजी से किया। और दोस्तों कमेंट करके ये भी बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही गए, क्योंकि देखिए अभी हम लोग ने हाल ही में ही इसको कवर किया था और यहाँ पर आपके सारे सही होने चाहिए थे, बट ठीक है कितने आपके सही गए हैं वो भी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब ऐसा नहीं है कि दोस्तों सारे लिख दीजिएगा कि सारे सही हुए हैं, ठीक है। तो सेशन करते हैं समाप्त। और हाँ दोस्तों चलो कोर्स अवेल के लिए बोल रहे थे, सिंपली आप क्या करिएगा, डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसको ओपन करेंगे और जिस कोर्स को आप अवेल करना चाहते हैं उस कोर्स को सिलेक्ट करके वहां पर आप लोग सारी चीजें चेक कर सकते हैं। वहां पर आपको जो है लाइव क्लासेस मिलते हैं डाउट क्लियर के लिए, ठीक है, आपको पीडीएफ मिल जाती है, ठीक है, आपको स्टडी नोट मतलब जो है प्रैक्टिस मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, ठीक है। तो और बस आपको क्या करना है, डिस्काउंट के लिए मेरा कूपन कोड इस्तेमाल करना है गौरव एम, जैसे इस्तेमाल करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। सेशन अच्छा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कमेंट करके। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लासेस आपकी छूटे ना। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ दोस्तों दोपहर को 12 से 2 बजे, जहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, मिनी मैराथन करने वाले हैं, SSC GD के सारे वो सवाल करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए थे और जो पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। तो चलिए तब तक लेके रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल, पढ़ाई करते रहिएगा। जुड़ने के लिए सभी लोगों का धन्यवाद। मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।